आम आदमी की मुश्किल रोजाना बढ़ती जा रही है पहले दाल फिर सबजी और अब अंडे और चिकन की कीमते बढ़ने वाली है कारोबारियों ने बताया कि पिछले एक महिने में अंडे की डिमांड तेजी से बढ़ी है लेकिन सप्लाई प्राप नहीं है वहीं मुर्गियों को खिलाने वाले दाने की कीमत भी कुछ कम नहीं हुई है इसलिए कारोबारी अगले कुछ दिनों में दाम बढ़ा सकते हैं मोजुदा समय में रिटेल में बिखने वाले एक अंडे की कीमत 7 रुपे है जो बढ़कर 9 रुपे तक पहुच सकती है NECC की ओर से जारी जानकारी के मुताबिक दिल्ली में 100 अंडे की कीमत 540 रुपे है वहीं एमदाबाद में 515 रुपे प्रती सैकड़ा है अजमेर में 512 रुपे राची में 557 रुपे और पटना में 552 रुपे लखनाओ में 557 रुपे और वहीं वर्नासी में 560 रुपे प्रती सैकड़ा है अगर इस महिनी की शुरुआत की बात करें तो ओसत 100 अंडे की कीमत 455 से 500 रुपे थी वहीं अब ये बढ़कर 560 रुपे प्रती सैकड़ा के पार पहुच गई है दिली में मुर्गा मंडी गाजीपुर के कारोबारियों ने बताया चिकन की कीबते भी बढ़ने लगी है सोमवार को थोक बजार में चिकन के दाम 190 से 210 रुपे प्रती किलोग्राम हो गए अगर रिटेल बजार की बात करें तो इसकी कीमत अब 200 से 260 रुपे प्रती किलोग्राम है आने वाले दिनों में कारोबारी 10 से 20 रुपे तक दाम बढ़ाने की तैयारी कर रहे है कारोबारियों का कहना है कि साल के अंत में डिमांड 30 फीज़दी तक बढ़ सकती है उत्तर परदेश पॉल्टरी फार्म्स असेशेशियन के अध्यक्ष ने बताया कि आमतोर पर सद्यों में अंडे और चिकन की डिमांड बढ़ती है लेकिन इस साल सप्लाई कम है और डिमांड में तेजी बनी हुई है इसके अलावा किसानों की लागत में कमी नहीं आ रही है ऐसे में उनके पासदाम बढ़ाने के अलावा कोई और चारण नहीं है जिन किसानों ने अंडो के स्टोक किया हुआ है उन्हें पिछले महीने बेश दिया इसी लिए सप्लाई की चिंता बनी हुई है खास कर देशी अंडो की डिमांड अचानक बढ़ गई है ऐसे में दिसंबर अंद तक या नई साल की शुरुआत में अंडो के दाम दो रुपे बढ़ सकते हैं ब्यूरो रिपोर्ट मार्केट टाइम्स टीवी भास कर दो रुपे लागोर्ट मार्केटम डिवी झाल लागोर्ट मार्केटम, कर दो रूबल यह झाल